हालो एव्रियों वेल्काम और कम बैक टू माई चानेल तो आशा करते हैं आप सब अच्छे हो ठीक हो खुश हो हम भी ठीक है और मैं आज ले आई एक नई वीडियो यह तो नहीं है पर यह बहुत ही पुराना वीडियो है बहुत दिनों से पड़ी है मैंने बोली थी पहले बह लगाना है यह पाहर मित्ती में लगा दूंदी यह देखो प्याज है प्याज का जड़नी का लाए इसलिए मैंने इसको ध्यान से कटके रग दिया जैसे की लगा सकती हूँ वैसे अभी मैं लगाने के जलती हूँ हूँ ठीक हो रहे है वान तो मैं जटी शाब लागे है न लगता हूँ अब अब लगता हूँ अब इसको पहले मैंने बहुत सारी लगाए थे प्याच की कलिया तो अभी अभी भी बहुत हो गए तो सोच रही की लगा दू और यह मैं और इशाणी दोनों मिलके अभी लगा रही हूँ तो इशाणी और मैं इसको बहुत सारी प्याज है बहुत प्याच की जड़ हो गए तो इसको लगाना जरूरी था कूल यहां आठा ने लिया आठा को मैं अभी तो मैं बनाओं गी आज एग रोल दो समि हंदर आ कर गाहें और मैं अटा कूल लेकू तो मैं आच बहुत दिन बाद एंग रोल बनाने जा रही हूँ बहुत दिन बहुत साल बाद बहुत साल मैंने नहीं बनाए दो साल तो हो गया एवरोल नहीं बनाए तो आज मैं बना रही हूँ यह है गेहू की आटा मैं मैं दे से नहीं बना रही हूँ गेहू की आटा से बनाऊंगी आज और प्याज और मीची सब कुछ काट लिया अच्छे से आटा गुन लिया और इधा मिच्छी और प्याज भी कट लिया और मैं कट लिया खीरा और टमाटर तो अब मैं बनना शुरू कर देती हूं स्टार्ट करती हूं अब देखो आटे को मैंने गोल-गोल करके रख दिया डिवाइट कर गे और अंडे ले लिया खूप सरे अंडे और अभी बेलना स्टार्ट करती हूं तो इसमें तो अंडा आते तो अंडे को मैंने एक ग्लास में रद्या प्याज और मिच्ची देखे आप देखी सकते हो मुझे पोलने का जरूरत नहीं है और जो लोग बना सकते हैं तो बनाते हैं मैंने तो बहुत साल नहीं पनाई दो इसमें खाने में तो अच्छा लगता है का जैसी भी बनाओ खुट बनाओ तो अच्छा ही बनता है यह सबसे च्चीे को जाएगा ads are कि अभी अभी खाना खा लेती हूँ मजे से मतलब बहुत दिन बात बनाएं बहुत फेवरेट है तो बहुत ही अच्छा लग रहा है और बहुत एंज़ाय करके खाड़ी हूं तो अगर आप लोगों यह अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए व्लाप जी तो डीदी हमारे धर में आए और और भी दीदी लोग आए आजा दीदी ओ दीदी मतलब नहीं हो आजा आजा करना दीदी हलो हलो यह दीदी है राधस्तान की और यह रहा हम सक है यह एंपी का है तो देखो आगये बहुत अच्छा लग रहा है पहली बार यह लो बहाँ मरे गर में आए आए आपको लोगों के बहुत स्वागत है तो देखो यह जो दीदी है तो यह मेरा नई परोसी है और मेरा नई दोस्द भी है और यह चारो दीदी मेरा क्वाटर की सामने पास में रहती है और यह चारो मतलब अलाग अलाग जगा का है अलग-अलग स्टेट का है कोई राजस्तान, कोई हरियाना, कोई MP का और मैं तो बेंगल की हूँ तो हम सब मिलके एक साथ बाते करती हूँ बैटती हूँ, एक साथ बहुत मज़ा करती हूँ ऐसे हम मज़ा करती हूँ और ये सारे लोग मेरे घर में आ जाए मुझे बहुत ही अच्छा लग रही है और मैं बहुत ही खुशू सब मिलके एक साथ हमारे घर आए ये बहुत बड़ी बात है असल में ये जो लोग है सब अलग-अलग जगा का है इनका भासा भी अलग है पर क्या है, ये सारे लोग एक साथ रहती है पास-पास रहती है परोसी की तड़ा सब मिल जोलके रहती है ये बात मुझे बहुत अच्छा लगता है और इसमें बहुत ही मतलब अलग सब एक फील होता है क्योंकि सब मिलके सब राष्ट पुरा भारत मिलके एक हो जाती हूँ ऐसा कुछ लगता है बहुत ही अच्छा लगता है तो ठीक है तो आज मैं हम मतलब आज हम सब लोग मिलके थोड़ा बाते करेंगे मज़ा करेंगे और डाउंस भी करेंगे तो ये सब होगा हमारे घर में आज तो वीडियो को पुरा देखना है तो ये बताने वाली हो कि ये दीडिका एक चैनल है यूट्यूब में क्या नहीं है? माया की ब्लॉग है और जो लोग वीडियो देख लियो तो दीडिका चैनल को सबस्कृत कर दीजिए और और क्या? क्यारी कर दीजिए और वीडियो जो अच्छ लगे तो लाइक कमेंट श्यार कर दीजिए तो आज हम बहुत मज़े किया और ये लोग ज़्यदा कुछ नहीं खाए तो अभी लोग चले जाड़ी है टाइम हो गए सब का अपना तो सब अप जाड़ी है तो वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कर दिजिए ओके बाइबाइ